हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस समय आप लोगों का यूपी बोर्ड का एग्जाम चल रहा है। फ्रेंड्स, 4 अप्रैल 2022 को कक्षा 12 का गणित का पेपर हो चुका है। इसमें क्या करेंगे, जितने भी प्रश्न हैं उसका आंसर देखेंगे कि किस प्रश्न का आंसर क्या होगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये आपके सामने ये पेपर है 324 एफ जी, ये नंबर का पेपर है, ठीक है। आपको क्या है कि तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिला था। ये टोटल सौ नंबर का पूर्णांक था। इसमें पंद्रह नंबर पंद्रह मिनट जो है आपको पढ़ने के लिए प्रश्न पत्र का समय मिला था। फ्रेंड्स ये निर्देशांक है, आप पढ़े होंगे, आप सभी को पता होगा, आप पढ़ भी सकते हैं। चलिए यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे आपका पहला प्रश्न है कि पहले प्रश्न में ये देख सकते हैं, सभी खंड करना अनिवार्य है। इसमें से सीधे आपको घ नंबर का प्रश्न का आंसर बताते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपका थर्ड वाला सही होगा, यक्स माइनस ई पे यक्स, यानी इस प्रश्न का आंसर आपका तीसरा सही होगा। इसमें से आप इस प्रश्न का आंसर रख सकते हैं फ्रेंड्स। ये अवकलन करना था, इसमें आपको क्या करना था, कोटि बताना था। तो फ्रेंड्स इसका आंसर सेकेंड होगा। इसी प्रकार सभी प्रश्न का आंसर देखेंगे फ्रेंड्स। देखिए दूसरे नंबर का है कि सभी खंड हल करना है, यानी सभी खंड हल करना है। फ्रेंड्स देखिए जो सिद्ध करने वाला प्रश्न होता है उसमें आपके सामने आंसर लिखा होता है, यानी कि left hand side right hand side बराबर करना होता है। लेकिन देखिए फ्रेंड्स जिसका आंसर आपको मान, जैसे किसी सवाल में मान ज्ञात करना हो तो उसका आंसर बताएंगे। जैसे यहाँ पे काट इनवर्स माइनस एक बटा के करड़ी तीन का मुख्य मान कितना होगा, तो इसका आंसर दो बटा two pi upon three answer होगा, ठीक है। देखिए सतत फलन सिद्ध करना था। फिर इसके बाद आप देख सकते हैं अन्य वाला कि टू ए माइनस बी ज्ञात कीजिए, यानी कि इसका मान ज्ञात करना था। ये आप ए आव्यूह दिया है, ये बी का दिया है। तो फ्रेंड्स जब इसको हल किया जाएगा तो टू ए माइनस बी का आपका मान आएगा कि माइनस एक पाँच तीन पाँच छः जीरो होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न का आंसर देखते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरह आप खा का देख सकते हैं। इसमें पूछा था कि किसी दौड़ में ए के जीतने की प्रायिकता एक बटा तीन है तथा बी के जीतने की प्रायिकता एक बटा चार है, तो इस दौड़ को ए और बी में से कोई न जीत पाए इसकी प्रायिकता, तो इसका फ्रेंड्स आंसर एक बटा के दो होगा। फिर इसके बाद देखिए जितने प्रश्न फ्रेंड्स छोड़ रहे हैं आप सभी का, तो उसका आपको क्या करना है कि सिद्ध करना है, इसीलिए उसका आंसर आपके सामने दिया होता है, जिसका मान ज्ञात करना उसको बता रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए ये आपका ख है कि यदि आप ए आव्यूह दिया छः नौ और बी दिया है, तो फ्रेंड्स ए बी का मान ज्ञात करना था, तो इसका आंसर होगा ए बी का मान होगा कि पचहत्तर, एक सौ दो, इक्यासी, पच्चीस, चौंतीस और सत्ताईस होगा। ग का समाकलन करना था फ्रेंड्स, लाग यक्स डी एक्स का मान ज्ञात करना था, तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा x log x minus one plus c होगा।
घ का देखते हैं फ्रेंड्स, साइन एक्स पे कास एक्स का यक्स के सापेक्ष अवकलन करना था। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का आपका आंसर ये है कि साइन एक्स पे पावर कास एक्स कोष्टक cos square x upon sine x minus sine x log sine x होगा फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर इतना होगा। मिला लीजिएगा कि आपने क्या हल करके आए हैं। चलिए फ्रेंड्स यहाँ भी देखिए इस प्रश्न को सिद्ध करना, इसलिए इसका आंसर तो आपके सामने, इसको हल कर सकते हैं। फ्रेंड्स ख के देख सकते हैं आप कि ख दिया, यदि एक ए दिया है और ए इनवर्स मान ज्ञात करना है तो फ्रेंड्स इसका आंसर ए इनवर्स को हो जाएगा कि एक बटा के पाँच और दो बटा के पाँच, दो बटा के पाँच माइनस एक बटा के पाँच ये आव्यूह होगा, ठीक है। फिर इसके बाद फ्रेंड्स देख सकते हैं कि इसके बाद आपको ये प्रश्न सिद्ध करना है। इसके बाद घ का देख सकते हैं और इसका आंसर देख सकते हैं। ये आपका समाकलन करना था जीरो टू ए, यानी कि ये आपके सामने सवाल है, इसका आंसर आ जाएगा आपका ए अपान टू। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से जितने प्रश्न हैं सभी का आंसर बता रहे हैं। फ्रेंड्स इसका यदि आपको हल चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, उसका इसका सभी हल हम आपको डिटेल में करा देंगे। ये छठे नंबर का प्रश्न है फ्रेंड्स, देखिए ये आपके सामने क नंबर का है, इसका क्या करना है आपको कि समाकलन करके sine square x dot d x का मान ज्ञात करना था। तो इसका आंसर हो जाएगा पाई बटा के फोर माइनस एक बटा के दो, इस प्रश्न का आंसर ये होगा। इसी प्रकार ख का देख सकते हैं, यहाँ पे y equal to x cube minus three x square minus nine x plus सात, तो उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखा यक्स अक्ष के समांतर है, यानी कि यहाँ पे आपको क्या करना है, यक्स अक्ष के समांतर यानी कि बिंदुओं का मान ज्ञात करना है। तो इसका हो जाएगा तीन कामा माइनस बीस और माइनस एक कामा बारह। इसी तरह ग का देख सकते हैं, ये आपके सामने सवाल है, इसका आंसर जो होगा x equal to two y square plus c y होगा। घ वाला देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आपके सामने टोटल सवाल है, सवाल पढ़िएगा आप, इसका आंसर देखिए, आप इसको हल कीजिएगा और आंसर अपना मिला लीजिएगा। माइनस एक बटा के कड़ी छः आई पे कैप प्लस दो बटा कड़ी छः जे कैप माइनस एक बटा के कड़ी छः के कैप, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अन्य का है फ्रेंड्स, ये आपके सामने सवाल है, इसको आप पढ़ सकते हैं। फिर इसका आंसर जो होगा पूछा है दिक अनुपात वाली रेखा लंब, रेखा पर लंब, यानी कि इसका समतल का सदिश और कार्तीय समीकरण ज्ञात करना था। तो इसका आपका आंसर होगा दो यक्स प्लस तीन y minus z equal to बीस। इस प्रश्न को आप पढ़िए और इसको हल कीजिए। फिर इसके बाद देखिए चेक, एक परिवार में दो बच्चे हैं, यदि यह ज्ञात कीजिए बच्चों में से कम से कम एक बच्चा लड़का है, दोनों बच्चों के लड़के होने की प्रायिकता, तो इस प्रश्न का राइट आंसर प्रायिकता का होगा कि एक बटा के तीन होगा। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार ये आपको सिद्ध करना था, जो सिद्ध करने वाला सवाल इसको छोड़ दे रहे हैं और जिसका आंसर है उसको बता रहे हैं। ये आपका ख नंबर का रेखाओं, ये आर वेक्टर का दिया है और आर वेक्टर यहाँ दिया है, इसमें पूछ रहा है कि इन दोनों के बीच की न्यूनतम दूरी कितना होगा। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा करड़ी दो सौ तिरानवे अपान सात।
मात्रक होगा। चलिए आगे देख लेते हैं प्रश्न को कि निम्नलिखित में से किसी एक खंड को हल कीजिए। दो खंड था, इसमें से किसी एक को हल करना था, ठीक है। तो इसमें से ख है कि समीकरण निकाय। देखिए आपका तीन समीकरण दिया था, इसमें से आभी विधि से हल करके यक्स वाई जेड का मान ज्ञात करना था। तो फ्रेंड्स देखिए यक्स वाई जेड जेड जब इसको हल करेंगे तो यक्स का मान एक आएगा, जेड का मान तीन आएगा, वाई का मान दो आएगा। चलिए इस प्रश्न का नाइन नंबर का जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसी एक खंड का हल कीजिए, यानी कि यहाँ पे आपका सवाल है, इसको हल करना था और ये आठ नंबर का प्रश्न था और इसमें से एक ही सवाल हल करना था, लेकिन यहाँ पे आपको दोनों हल करके इसका आंसर आपको दिखा रहे हैं। फ्रेंड्स देखिए आपके सामने ये सवाल है और इसका मान पूछा है, तो फ्रेंड्स इसका मान होगा pi square upon two A B, ठीक है। तो इस प्रश्न का right answer pi square upon two A B हो जाएगा। इस पर ख का है कि दीर्घवृत्त दिया है x square upon a square plus y square upon b square equal to एक, फिर यक्स इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे क्षेत्रफल ज्ञात करना है, घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल यहाँ पे ज्ञात करना है फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए बी और कोष्ठ में ई करड़ी में one minus e square plus sine square sine minus one और कोष्ठ में ई। तो फ्रेंड्स इस प्रकार इस प्रश्न का राइट आंसर इतना होगा। तो फ्रेंड्स यदि आपको इसका डिटेल आंसर चाह रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, उसका आंसर आपको हम प्रोवाइड ज़रूर करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।